So Hello Everyone, आज हम इस वीडियो में IRFC शेयर के बारे में बात करेंगे जो शेयर का प्राइज है यहाँ पे 33.5 पैसे है और इस शेयर में आज हमें जो है 1% तक के यहाँ पे negative returns दिये है साथी अगर हम इस शेयर के 1 month के returns की बात करते हैं तो 1 month में शेयर में हमें 1.93% तक के negative returns देखने को मिले है साथी अगर हम max में all time की यहाँ पे बात करते हैं तो all time में शेयर ने हमें 33.27% तक के हमें यहाँ पे इस शेयर के जो है positive returns देखने को मिले हैं आगे हम इस शेयर के bit quantity और ask quantity के बारे में बात करते हैं तो जो शेयर का buying pressure है वो तो यहाँ पे zero है और जो शेयर का selling pressure है वो यहाँ पे 1,16,634 है यानि इस शेयर में जो buying pressure है वो तो यहाँ पे zero है और जो हमारा selling pressure है वो एक लाग से भी जादा का है तब ही यहाँ पे इस शेयर में हमें गिरावट देखने को मिली है आगे इस share के resistance और support level के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे जो share है अगर आप इस share को यहाँ पे long term के perspective से hold करके चलते हैं तो long term में इस share के आपको जो है बढ़िया returns देखने को मिल जाएंगे short term के perspective से तो इस share में यहाँ पे थोड़ा बहुत risk देखने को आपको मिलेगा ही तो अगर आप इस share को long term के लिए hold करना चाहे तो अपने own risk में hold कर सकते हैं